Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं PRIYANKA। सो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं Lakme 9to5 की ये मैट मॉइस्ट moisturizer की रिव्यू, जो कि ग्रीन टी के साथ आता है। एंड इसका पैकेजिंग आप देख सकते हैं, ये कुछ इस तरीके की पैकेजिंग के साथ ही आता है। ग्रीन एंड वाइट कलर की इसकी कार्डबोर्ड पैकेजिंग है। एंड ये मैट मॉइस्ट moisturizer है जो कि आपकी स्किन को मैट लुक देता है। moisturizer करने के साथ साथ बिल्कुल भी चिपचिपा फील या तो फिर बिल्कुल भी ऑयलीनेस नहीं देता है, ऐसा ये क्लेम कर रहे हैं। ये moisturizer में ऐसा लिखा हुआ है, ऐसा मैं नहीं आपको कह रही हूँ। मेरे साथ इसका जो एक्सपीरियंस रहा है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। दोस्तों, आप लोग अक्सर समझने में गलती करते हैं कि आ, मैं सबसे पहले क्यों भला बोलती हूँ फिर मैं बुरा क्यों बोलती हूँ प्रोडक्ट को, ठीक है। ऐसा कमेंट मेरे पास आया था। तो बात ऐसा है कि जो जो अच्छा चीज़ इसमें लिखा हुआ है वही मुझे आपको पढ़ के बताना है। एंड उसके बाद आ, मेरे साथ इसने क्या आ, आ, इसका रिज़ल्ट आया है इस प्रोडक्ट को अप्लाई करके, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी, ठीक है। तो ये आ, समझने में आ, थोड़ा सा आपको आ, समझना चाहिए। ये गलती आप लोग कर लेते हैं, फिर आप हमें आके आ, बोलते हैं कि दिमाग ख़राब है क्या, पहले तो अच्छा बोला आपने प्रोडक्ट को फिर आपने गलत बोल दिया, लेकिन ऐसा बात नहीं है। प्रोडक्ट में जो बात लिखा हुआ होता है वो सबसे पहले हम लोग आपको पढ़ के बताते हैं, फिर हम लोगों के साथ ये प्रोडक्ट कैसा रिएक्शन कर रहा है, कैसा लग रहा है, फिर हम लोग वो आपको डेमो स्वॉचेस के साथ दिखाते हैं। ओके, सो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं बता दूं कि ये प्रोडक्ट मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा है, क्योंकि जो आ, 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 ये आ, इतना ज़्यादा मैट, इतना ज़्यादा मैट moisturizer है। मैट moisturizer होना बहुत ज़्यादा अच्छी बात है, क्योंकि समर के टाइम पे अगर आप एक ऑयली ग्रीसीनेस moisturizer अप्लाई कर लेते हैं अपने फेस में तो आपको स्वेट बहुत ज़्यादा आएगा। स्वेटिंग के साथ साथ आपको पिंपल की समस्या भी बहुत ज़्यादा हो सकती है। एंड साथ ही साथ स्किन पे बहुत सारे इशू भी हो सकते हैं अगर आपके oily skin है तो। एंड मेरे जो है ना वो गर्मी के टाइम पे बहुत ज़्यादा oily skin हो जाती है, तो मैं कहीं ना कहीं मैट moisturizer ही यूज़ करना पसंद करती हूँ। लेकिन ये moisturizer मैंने तो लिया था नायका से एंड इसका जो प्राइस लिया है वो है थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़, ठीक है। एंड ये मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। एंड ये मुझे क्यों अच्छा नहीं लगा वो आपको जब मैं अप्लाई करके दिखाऊंगी तो आपको दिख जाएगा। एंड ये जो moisturizer है, ये प्रोडक्ट जो है ना, ये पूरा अप्लाई करने के साथ साथ मेरे चीक्स पे जो है वो ब्लेंड नहीं हो रहा है, वो मतलब अजीब सा लुक आ रहा है, अजीब सा ये प्रोडक्ट निकल के बाहर आ रहा है फेस से, जैसे कि जेल moisturizer बिल्कुल ऐसा नहीं होते हैं। एंड ये एक्सट्रीमली मैट है जो कि मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया, ये बिल्कुल एब्जॉर्ब नहीं हो रहा है, बिल्कुल मेरे फेस से ये बाहर निकल के आ रहा है। ये है इसका प्रॉब्लम, ठीक है। लेकिन ये यहाँ पे क्लेम करते हैं कि ये प्रोडक्ट जो है वो यहाँ पे क्लेम करते हैं कि ये moisturizer मैटिफाइन लुक आपको देता है, ये moisturizer ट्वेल्व आवर तक आपकी स्किन पे रहता है। एंड ये moisturizer आप डेली बेसिस पे यूज़ कर सकते हैं फॉर ऑयलीनेस को ये ख़त्म करता है। ऑयल स्किन के लिए जो oily स्किन है जिनके, उनके लिए ये moisturizer बेस्ट है। एंड uh, यहाँ पे शाइन फ्री लुक आपको uh, ये moisturizer दे रहा है। एंड इसे आप डेली बेसिस पे अपने फेस uh, को क्लीन करने के बाद आप इसे फिंगर के सहायता से फेस पे जेंटली मसाज करके इसे आप अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा यहाँ पे लिखा हुआ है। एंड ये जो moisturizer है वो है ग्रीन टी के साथ ये आता है। एंड ये थ्री फोर्टी नाइन इसका एम आर पी है जो कि बहुत ही ज़्यादा हाई है। एंड पूरा पैसा ही मेरा बर्बाद हो गया इस moisturizer को ख़रीदने के बाद। एंड इसका पैकेजिंग आप देख सकते हैं कितना सुंदर है, लेकिन इसका काम बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा है मुझे। एंड ये ऑयल फ्री लुक देता है, twenty free twenty sorry twelve hours तक ये आपको मॉइस्चर प्रोवाइड करता है एंड विजिबली पोर रिड्यूस करता है ये। एंड आ, दोस्तों आ, ये जो moisturizer है वो मैं आपको दिखा देती हूँ, ये कुछ इस तरीके का है। एंड आ, देखने में तो आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा, लेकिन आप जब इसे अप्लाई करेंगी तो आ, शायद ही आपको पता चले कि इसका आ, जो टेक्सचर है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। एंड मुझे तो अच्छा नहीं लगा, जेल टेक्सचर है। एंड आप moisturizer को, ये moisturizer को आप अगर इस तरीके से डैबिंग मोशन पे अप्लाई करते हैं फेस पे तो शायद ही ये अच्छे तरीके से आपकी फेस पे बैठे। अगर आप इसे इस तरीके से रब करते हैं तो आप मेरे हाथों में देख सकते हैं, आपको शायद ही नज़र आएगा। ये देखिए, ये देखिए, ठीक है, ये देखिए, आपको दिख रहा होगा कि ये moisturizer जब भी मैं ब्लेंड कर रही हूँ ये ब्लेंड होने का नाम नहीं ले रहा है। एंड ये इस तरीके का निकल के बाहर आ रहा है मेरे हाथों में, आपको दिख रहा होगा।
को दिख रहा होगा शायद। अभी अभी मैंने moisturizer को आपके सामने अप्लाई किया एंड ये देखिए ये किस तरीके से बाहर आ रहा है। बिल्कुल भी अच्छा प्रोडक्ट मुझे तो नहीं लगा। एंड uh, चलिए मैं इसको आपको अपनी फेस पे अप्लाई करके दिखाती हूँ, तब आपको पता चलेगा दोस्तों।
सो, दोस्तों ये है Lakme 9 to 5 matte moisturizer की पैकेजिंग जो कि ग्रीन टी के साथ आता है एंड पैकेजिंग तो बहुत ही सुंदर है लेकिन इसका काम बिल्कुल भी अच्छा नहीं है एंड इसका प्राइस भी बहुत ज़्यादा हाई है। एंड आप देख सकते हैं मैंने तो इसे यूज़ भी किया है दो तीन बार मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। एंड शुरू शुरू में क्रीम को लगेगा कि ये कोई जेल क्रीम टाइप है लेकिन जब आप इसे ब्लेंड करते हैं तो ये आपकी स्किन पे बिल्कुल भी नहीं रुकता है, ये आपकी स्किन से बाहर आ जाते हैं। एंड मुझे ज़्यादा देर जितना पता है कि moisturizer को हमेशा इस तरीके से ही मसाज करके लगाया जाता है। एंड डैबिंग मोशन पे moisturizer कौन लगाता है, थोड़ा बहुत तो मसाज करना ही पड़ता है, है ना। लेकिन इसे जब भी आप थोड़ा सा भी मसाज करती हैं तो ये ना कुछ इस तरीके की निकल के बाहर आते हैं, जो कि मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। एंड जेल moisturizer अफोर्डेबल में मार्केट में बहुत ज़्यादा है, जो कि लैक्मे पीच मिल्क है आप बोल सकते हैं, एंड पॉन्ड्स की जेल moisturizer है, और भी बहुत सारे ढेर moisturizer है जो आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन इसे मैं बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगी।
तो दोस्तों अगर आप ये moisturizer लेने के लिए सोच रहे हैं तो मैं तो आपको इसे सजेस्ट नहीं करूँगी, बिल्कुल भी नहीं करूँगी। एंड मैट होना अच्छी बात है, मैट moisturizer. आपको अगर जेल और moisturizer पसंद है तो मैं आपको बोलूँगी कि आप पॉन्ड्स की जो जेल moisturizer है वो वाला अप्लाई कर लीजिए, वो यूज़ कीजिए, वो बेस्ट है। एंड गर्मी के टाइम के लिए तो बेस्ट है पॉन्ड्स की जेल moisturizer एंड जो कि स्काई ब्लू कलर में आता है पैकेजिंग। एंड अगर आपको जेल moisturizer पसंद है, अगर आपकी oily skin है तो आप लैक्मे की पीच मिल्क अप्लाई कर लीजिए, लेकिन लैक्मे की ये moisturizer तो मैं आपको बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगी। इस पैसे में आपका पॉन्ड्स का आ जाएगा, लैक्मे का पीच मिल्क आ जाएगा एंड पता नहीं और क्या-क्या जेल moisturizer है। एंड मैंने बहुत सारे रिव्यू किए हैं आपके साथ, आप मेरे चैनल पे चेक कर सकते हैं। एंड जो हिमालय की जो फेस जेल moisturizer है आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप ये सारे चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि कौन कौन सी आ, moisturizer मैंने रिव्यू किए हैं अपने चैनल पे, आपको जो भी पसंद है आप उनमें से कोई सा भी एक आप चूज़ करके परचेस करके आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ये वाला मैं आपको बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूँगी दोस्तों, ये बिल्कुल भी मतलब एकदम घटिया प्रोडक्ट लगा है मुझे एंड एकदम ही पसंद नहीं आया है एंड एकदम ही बेकार प्रोडक्ट है, तो आप इसे बिल्कुल ना लें। सो, दोस्तों ये वीडियो बस आज के लिए इतना ही। मुझे बस आपको इतना ही कहना था कि ये प्रोडक्ट कैसा है एंड ये Lakme 9to5 matte moisturizer है जो कि मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, कुछ भी हेल्प हुई हो, अगर आप लेने के लिए सोच रहे थे एंड आपने मेरी वीडियो को देख के आपको कुछ भी हेल्प हुआ है तो मेरी तो मेरी वीडियो को एक लाइक ज़रूर से करके जाइएगा एंड मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा एंड बेल आइकन को ज़रूर से हिट करके रखिएगा ताकि मेरी आने वाली जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास इजीली पहुंच सके। सो मैं मिलती हूँ आपके साथ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, बाय। एंड मेरी अनदर वीडियो जाके ज़रूर देखिए, मेरी अनदर moisturizer की रिव्यू जाके ज़रूर देखिए दोस्तों, आपको बहुत अच्छे अच्छे मिल जाएंगे। And so bye bye.